आप सभी नए दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे यहाँ पर एक फार्मा रिलेटेड कंपनी की। गिरी हुई है अभी मार्केट से, चैलेंजिंग क्वार्टर रहा, पर आगे की क्या संभावना है आइए विश्लेषण करते हैं। Please consult your financial adviser. हम बात कर रहे हैं Dishman Carbogen की। 10% से ज्यादा गिरावट शुरू हुई और 13% तक जाके बंद हुई है एक दिन की गिरावट। What is after Q4, आइए चलकर विश्लेषण करते हैं और पूरी खबर का विश्लेषण करेंगे। अगर हम सबसे पहले बात करें इसमें यहां पर मार्केट कैप की दृष्टि से 2500 करोड़ की कंपनी है, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है। हमारे चैनल की पहल है, आपको बताएं 2% से ज्यादा इसमें निवेश मत कीजिएगा अपने पैसे का। अब यहां पर सबसे पहले आप समझिए, लॉकडाउन के चलते हुए और दवाइयों नंबर ऑफ केसेस बढ़ने से जितनी भी फार्मा कंपनीज हैं काफी तेजी आ चुकी है उनमें, और कभी-कभी वो वैल्यूएशन की दृष्टि से एकदम थोड़ा सा ऊपर चले जाते हैं और यही हाल इसका था। यहाँ पर नए निवेशकों के से रिक्वेस्ट है कि जब भी वो किसी Penny Stock या फिर स्मॉल कैप में निवेश करें तो फंडामेंटली काफी चीजें उसकी देखनी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल इसके जो मार्केट शेयर है 59% प्रमोटर की होल्डिंग है और 25% यहां पर पब्लिक की होल्डिंग है। अच्छी बात यह है कि डीआईआई ने भी 9% होल्डिंग रखी है और एफआईआई ने करीब 6% की होल्डिंग रखी है, तो एक डिस्ट्रीब्यूटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न है जो कि एक अच्छी बात है। दूसरी अच्छी बात यह है कि नेट कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं पिछले 4 सालों से कंसिस्टेंटली। देखिए चाहे कोई भी साल हो, ओवरऑल साल में ऑन एवरेज 20 करोड़ का कैश फ्लो जनरेट हो रहा है, जो कि एक रीजनेबल एक्सपेक्टेशन है। 2000 करोड़ की कंपनी और 20 करोड़ का अगर कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं तो ये एक सही पोजीशन में है अपने आप। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। अब अगर वॉल्यूम की बात करें तो देखिए volume can be artificially created also. आइए जरा समझकर पहले हम कंपनी के बारे में समझेंगे, फिर टेक्निकल व्यू देखेंगे। तो ये Dishman Carbogen कंपनी जो है वो इफेक्टिवली एपीआईज बनाती है, कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग करती है। अगर आपको लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन कराना है तो आप इनको आउटसोर्स करा सकते हैं। तो उस हिसाब से ये एक बढ़िया पोजीशन है। इनके पास में 10 अलग-अलग लोकेशन में है इनकी global presence, including Switzerland, UK, France, Netherland, China, और 30 साल से ज्यादा का इनको एक्सपीरियंस है, जो कि बहुत बढ़िया कंपनी मानी जाएगी। मार्केट कैप अभी इसकी स्मॉल है, तो आप चाहें तो इसमें स्मॉल कैप की अपने पोर्टफोलियो को निवेश कर सकते हैं। अब यहां पर 13% के आसपास ही जाकर बंद हुआ है और डिलीवरी देखेंगे तो 70 लाख की ट्रेड हुए हैं हैंड में एक्सचेंज स्टॉक्स, 22 लाख की डिलीवरी, 32% की डिलीवरी मानी जाएगी अप्रोक्सीमेटली, जो कि एक रीजनेबल पोजीशन है आपकी, थोड़ा सा हल्का नीचे की तरफ को बट रीजनेबल पोजीशन मानी जाएगी।
अब गिरने का एक प्राइमरी रीजन ये था कि इनके क्वार्टर की अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट कम हो गया था। देखिए यहां पर अगर हम बात करें, इन्होंने net loss किया है 135 करोड़ का compare to net profit of 50 crore एक साल पहले इसी टाइम के दौरान। तो ये एक अच्छी पोजीशन नहीं बनेगी अगर कंपनी इस तरह से लॉस ऑल ऑफ सडन एक आर्बिट्ररी लॉस प्रोड्यूस करेगी, तो ये चैलेंजेस हो सकते हैं कंपनी के साथ में। अब अगर हम इसका टेक्निकल व्यू देखें तो इंट्राडे के बेसिस पर इसने शुरुआत की 176 पर ही खुला, 174 के आसपास, और बंद होते होते 165 तक चला गया है। मार्केट भी थोड़ा नीचे था और इसमें रिजल्ट खराब आए तो यहाँ पर और भी दिक्कत का काम रहा है इसमें। अगर हम बात करें यहाँ पर इसके इफेक्टिवली लॉन्ग टर्म चार्ट की, तो देखिए ये एक बहुत अच्छी सपोर्ट जोन में आने वाला है। 148 के आसपास इसका एक बहुत अच्छा सपोर्ट रहेगा। 148 से लेकर 140 तक की रेंज में ये 8 रुपए की रेंज है, जहां आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। हमारा परफॉर्मेंस 81% रिटर्न 2 महीने के अंदर। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे, तो हमारी मंथली सर्विस यूज कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक रिकमेंडेड है और अगर आप डे ट्रेडिंग करके सीखना चाहते हैं तो हमारी फ्यूचर और ऑप्शन वर्कशॉप ज्वाइन कीजिए। इसका व्यू बुलिश है और टारगेट के लिए आपको हमारा मंथली पेड सर्विस ज्वाइन करना होगा, जो कि आपको यूट्यूब चैनल के पेड प्रोग्राम में मिल सकता है। जय हिंद, जय भारत।